लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूद पल्चोंदरी आज हम बात करेंगे क्या बाकई मैनापोच के दौरान इस तोनों का साइज बाढ़ जाता है तो आई शुरू करते हैं आज का वीडियो आम तोर पर 45-55 साल की उम्र के बीच मैलाओं को मैनापो पड़ता है इस दौरान मैलाओं को कई तरह की सारी रिक्समस्यां भी हो सकती है इसमें हाट फिलेसिस्त रात को पसीना आना बार-बार मूड स्विंग होना सोने में दिक्कत होना बोडी सेप तता साइज में बदलाव आना कुछ मैलाओं का मानना है कि मैनापोच के समय से इ सबाल है कि क्या बाकि ऐसा होता है आकिर मेनापोच इस तनों के साइज को किस तरह से प्रभावित कर सकता है क्या बाकि मेनापोच के दौरान इस तन बड़े हो जाते हैं जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मेनापोच के दौरान मैलाओं के सरीर में कड़ी तरह के बदलाव होते ह उन्हें कई तरह की सारी समस्यों का भी सामना करना पड़ता है इसमें जोड़ों में दर्द, इरुन इंफेक्शन, सेक्स ड्राइब में कमी आधी सामिल है लेकिन हलंकी मेला मेनोपोस को रोक नहीं सकती है यह एक प्राक्टिक प्रिक्री है जिससे हर मेला को गुजनना पड़ता है मगर सावल एह है क्या बाकई मेनोपोस की बज़े से इस तोनों का साइज बर साता है इस सम्मन में मैंने कई लोगों से बात किया तो उससे सबसे मैं आपको बता रहा हूँ यह सच है कि मेनोपोस की बज़े से ब्रिष्ट साइज पर इसका असर नजर आता है असर में मेनोपोस की बज़े से कई तरह के हार्गोनल बदला होते हैं बैसे भी इस प्रिक्रिया के दोरान कभी महिलाओं को 15 दिन लगतार पिरियट होते हैं NCBI में प्रिकासितिक रिपोर्ट के मताबिक मेनोपोस की बज़े से हर पांच में से एक मेला का ब्रिष्ट साइज बढ़ जाता है हलांकि इसकी पीछे कई सारे कारक्ट जिम्मेदा हो सकते हैं मेनोपोस की बज़े से ब्रिष्ट साइज क्यों बढ़ता है अक्सर मेनोपोस के बाद मेलाओं का बजन बढ़ने लगता है दरसल मेनोपोस के दोरान मेलाओं को एस्ट्रोजन और प्रोजे इस्ट्रून हार्बोन की इस्टर में कमी आती है इन हार्बोन के इस्तर गिरनी की बज़े से बाड़ी में fat stored होने लगता है जिसे कम करना महिलाओं के लिए challenging हो जाता है ऐसे महिलाओं का बज़न बढ़ने लगता है जिससे ब्रिष्ट साइज में भी बदलाओ देखने को मिलते हैं जैसे कि इस्पश्ट हो चुका है कि 하र्मोनल बदलाओ के कारण मैनोपोस ने बिष्ट साइज प्रभबीद हो सकता है दरसल मैनोपोस के दरवान बिष्ट टिसू की elasticity कम हो जाती है और वहीं fat के कारण fat बढ़ने के कारण बिष्ट साइज बढ़ने लगता है तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें अबस वता हैं जण्देवारा